अयोध्या में राम मंदिर की प्रान प्रतिष्ठा का कारेक्रम भव्य तरीके से संपन्य हो चुका है। अब आप इसके नियम भी जान लीजिए। सुबर तीन बजे से पूजन और श्रिंगार की तैयारी होगी। चार बजे राम लला को जगाया जाएगा। पहले की तरह ही आरती होगी। राम लला को हर घंटे फल दूद का भोग लगेगा। अब सबसे जरूरी सवाल की भक्त राम लला के दर्शन कब कर सकेंगे। तो जवाब है सुबर आठ बजे से रात दस बजे तक। दरसल प्रान प्रतेश्था के बाद श्रधालूओं की भीड को देखते हुए ये निर्नर लिया गया है। कि खरीब 14-15 घंटे तक भक्त राम लला के दर्शन कर सकते हैं। अब दूसरा सवाल है कि राम लला की पूझा किस परंपरा से होगी। तो राम लला की पूझा रामानंदी परंपरा से की जाएगी। इसमें प्रभु राम के बाल स्वरूप की पूझा की जाएगी और उनका लालन पालन खान पान का ध्यान बालक की तरह रखा जाएगा। वही राम मंदिर के मुख्य पुचारी आचारिय सतेंद्रोदास ने कहा कि आयोध्या नगरी दिव्य दिखाई दे रही है। इस समय त्रेता युग की जलक देखने को मिल रही है। अयोध्या भक्तों के समू से बहर गई है। एसी चलेगा, यह दो-चार दिन चलता रहेगा क्योंकि एतना भक्तों के समय आ गये है। हुष्यद्गर चार हजार तो संतों के समय है। चार घजार हर मंदिरों की जतने जतने दें architectsëं पूरे भारत की बरतें एक वही राम लला के वस्त्रों को दिन के अनुसार बदला जाएगा मतलब राम लला सोमवार को क्या पहनेंगे मंगलवार को क्या पहनेंगे ऐसे ही हफते के सभी दिन मंदिर के पुजारियों के मताबिक सोमवार के दिन राम लला सफेद वस्त्रों में दिखेंगे तो वही खास अपसर पर राम लला पीले वस्त्रों धारन करेंगे भगवान राम को मंगलवार के दिन लाल, बुधवार को हरा रंग, गुरुवार को पीला, शुक्रवार को हलका पीला, शनिवार को नीला और रविवार को गुलाबी रंग के वस्तु पहनाए जाएंगे